हेलो गाइस, आज का जो टॉपिक है हमारा वो ये है कि जो फोर्ड के व्हीकल्स हैं, specially Figo, Freestyle and Aspire, इनमें एक जो आप एक क्लस्टर देख रहे हो, इनके थ्रू हम टेस्ट मोड में जा सकते हैं गाड़ी के। और टेस्ट मोड में क्या है कि हमको वेरियस इन्फॉर्मेशन मिल जाती हैं on this multi information display, जो कि आप जब वर्कशॉप विजिट करते होगे तो वो लोग जो वर्कशॉप में बंदे होते हैं कभी-कभी ओबीडी के थ्रू लैपटॉप कनेक्ट करके वो इन्फॉर्मेशन देख पाते हैं। लेकिन आप जो है इस पे भी सारी तो नहीं आप देख पाओगे, लेकिन हाँ कुछ इन्फॉर्मेशन जो ज़रूरी है वो आप देख सकते हो। उसका एक प्रोसेस होता है, वो कुछ इस तरीके से है। इसमें चाबी पुश बटन वाला ये मॉडल नहीं मेरा, इसमें चाबी जो है आपकी ऐसे लगती है। तो एक इसका स्टेप हो गया जब आप चाबी केवल इंसर्ट करते हो कीज़, और उसके बाद एक स्टेप आप ये आए जिसमें कि एक्सेसरीज मोड में आपकी कार आ जाती है। एंड उसके बाद एक मोड होता है जिसमें आपका इग्निशन ऑन हो जाता है प्रॉपरली, मतलब ये इंडिकेशंस आ जाते हैं। जिनके पास ये व्हीकल है उनको ये पता होगा तीनों मोड। तो आपको करना क्या है, आपको इस मोड में रहना है, मतलब एक्सेसरीज ऑन में। और ये टॉगल जो आप देख रहे हो जिसके थ्रू हम ट्रिप और ये ये वाला एम I D control करते हैं, ये टॉगल होता है, ये ऐसे प्रेस होता है, ठीक है। तो आपको करना क्या है, इसको प्रेस करते हुए, इसको मतलब ये आपका प्रेस रहना चाहिए और की आपको इस मोड पे ले आनी है। ये देखिए, ये मैंने दबाया हुआ है और की केवल टर्न कर दी है, एक्सेसरी नहीं, मतलब इग्निशन ऑन मोड पे। अब यहाँ हम टेस्ट मेनू में आ चुके हैं। इसमें क्या-क्या है उसके बारे में मैं बात करूंगा। देखिए टेस्ट के बाद फिर अब आपको इसी से कंट्रोल करना है, ट्रिप टॉगल से ही। इसको आप एक बार टर्न करोगे तो ये गेज मोड में है, मतलब सारे गेज अपने मैक्सिमम, तो मैं नहीं कहूँगा मैक्सिमम पे नहीं जाते हैं, लेकिन फिर भी आ, जो इनका लॉक पोटेंशियल होता है वहाँ तक ये जा रहे हैं। तो मतलब ये गैजेट्स अभी सही हैं, प्रॉपरली वर्क कर रहे हैं, इनमें कोई भी एरर नहीं है। सेकंड पे हम जाएंगे तो सारी जो इसकी लाइट्स होती हैं आपके मीटर कंसोल में जो भी वार्निंग लाइट या सिंबल्स हैं वो इल्यूमिनेट होके ये दिखाते हैं कि ये सब प्रॉपरली वर्किंग है, इनमें कोई भी दिक्कत नहीं है। थर्ड पे 55 AH, I think ये बैटरी का मीटर है, बैटरी की ये AH कैपेसिटी होती है उसको डिस्प्ले कर रहा है। फिर हम आते हैं S C double zero five. मुझे पहले लगता था कि माइट भी ये डायरेक्शन होगा, लेकिन ये डायरेक्शन नहीं है, ये कुछ और है जो कि जिसके बारे में मुझे जानकारी नहीं है। आ, मैं एक बार फोर्ड के मैकेनिक से या वहाँ के जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं उनसे मैं कंसल्ट करके अगली वीडियो में मैं ज़रूर बताने की कोशिश करूँगा कि इसका क्या मतलब होता है। उसके बाद डेट, जो ये कई यूट्यूबर को मैंने देखा है कि उन्होंने कहा ये एक डेट जो है आपकी डेट ऑफ परचेज होती है या एरर है, ये दोनों में से कोई नहीं है। ये डेट उस दिन की होती है जब आपका ईसीयू मैन्युफैक्चर होता है, फर्स्ट टाइम वो ऑन होता है, ये उस दिन की डेट है। तो आप इससे ये अंदाज़ा लगा सकते हो, मतलब अगर आप कभी गाड़ी सेकंड हैंड लेने जा रहे हो तो इसको देख के कि गाड़ी उसी साल की परचेज्ड होगी। जैसे मेरी देखिए 23 मार्च 2017 यहाँ पे मेंशन है और मैंने गाड़ी ये लगभग मई या जून 2017 में ली थी, तो इतना ही डिफरेंस आता है, इससे ज़्यादा डिफरेंस नहीं आएगा। 3 से 4 महीने आप गेस कर सकते हो इसको। फिर हम आगे आते हैं P R E F, I don't know ये क्या है। S U F F K L भी दे रहा है, इसका भी मुझे मतलब नहीं है, ये कुछ ई सी यू की ही रीडिंग्स हैं। फिर ये डी टी सी है नन, ये है एक एरर बताता है, डायग्नोस्टिक एरर कोड शायद इसका एब्रेविएशन होता है, तो कोई भी अभी ऐसा कोड नहीं आ रहा है। तो हम नेक्स्ट मेनू पे चलते हैं। ये आपका किलोमीटर पर आवर, ये स्पीड आपको डिजिटली बताएगा। अगर आप इसको ऑन कर लेते हो, अभी मेरी गाड़ी स्टैंड स्टिल है तो मैं नहीं दिखा सकता हूँ, लेकिन चलते समय ये प्रॉपरली वर्क करता है, आपको डिजिटली स्पीड बताता रहता है कि आपकी गाड़ी कितने किलोमीटर पर आवर पे चल रही है। नेक्स्ट हम आते हैं 59, ये भी पता नहीं क्या है, काहे की रीडिंग ये दे रहा है। Next T A, I don't know, कोई एरर ही है, कोड ही है ये। टी नाइन ये भी कोई कोड है। ओडीओ, मतलब ओडीओ तो आप जानते हो एक मीटर होता है जो कि पूरी गाड़ी की रनिंग बताता है कितना चल चुकी है। हालांकि ये वो चीज़ नहीं है, ये भी कोई और रीडिंग ही है ईसीयू की। एफ वन भी कोई रीडिंग है, एफ नाइन भी कोई रीडिंग है, एफ एल भी कोई रीडिंग है, ये भी कोई रीडिंग ही है, एफ पी आई भी। सी ओ ये डिग्री सेंटीग्रेड में आपको दिख रहा होगा, देखिए इसको ध्यान से, तो ये 34 दिखा रहा है। ये मैं आपको बता दूं ये इंजन टेम्परेचर है, ठीक है। जब भी आप गाड़ी स्टार्ट करोगे, मैंने करके भी देखा है, आप गाड़ी स्टार्ट करके अगर इसकी रीडिंग लोगे थोड़ी देर चलने के बाद तो ये काफ़ी बढ़ जाती है, 65, 75, उसके बाद 100 के भी करीब चली जाती है। तो ये चीज़ आपका इंजन टेम्परेचर है, मतलब आपके हुड में कितनी टेम्परेचर, I think sensor वहीं पे इसका होगा। फिर नेक्स्ट बैटरी, ये आपको एम्प रेटिंग बता रहा है 12.6, अभी मेरी बैटरी ये जो है दिखा रहा है। तो अभी ये नॉर्मल है, मतलब बारह दस के ऊपर अगर आपकी बैटरी आ रही है तो नॉर्मल है, और स्टार्ट कंडीशन में जब चार्जिंग होती है तो नियर अबाउट 13-14 के करीब ही जाती है। 10 से नीचे है तो आपकी गाड़ी स्टार्ट सेल्फ नहीं लेगी, अगर ले भी रही है तो आप उसको तत्काल चेंज करा दीजिए। अभी ये 12.6, 12.5 पे अगर आपकी गाड़ी खड़ी गाड़ी पे दिखा रहा है तो ये सही है, मतलब मॉडरेट है, ठीक ठाक कंडीशन में है। हालांकि मेरी बैटरी तो अभी नई है, तो ये ऐसे ही दिखाता है 12.6, 12.5, तो थोड़ी आपकी बैटरी वीक होती जाएगी तो ये 11, 11.5, उसके बाद और नीचे भी जा सकता है। फिर नेक्स्ट है डिस्टेंस टू एम्प्टी, ये तो नॉर्मली भी आपको दिखाता है, ये 226 किलोमीटर दिखा रहा है। फॉर रेफरेंस ये मेरा डीजल व्हीकल है, पेट्रोल नहीं है। नहीं आप बाद में फ्यूल गैस से वो मत होना कि माइलेज कैसे इतना ज़्यादा दिखा रही है। फिर ये इंस्टेनियस जो आपका किलोमीटर पर लीटर माइलेज जो दिखाती है गाड़ी, ये वो चीज़ है। ये भी कोई आपका रीडिंग्स हैं, P one, P two, P three, और फिर से हम वापस वहीं पे पहुंच गए। तो ये टोटल इतनी मेन्यू जो है वो आप इनसे देख सकते थे। ये देखिए हम वापस आ चुके हैं और इनमें आप वेरियस इन्फॉर्मेशन जैसे बैटरी की जानकारी हुई, आपकी डेट ऑफ परचेज हुई, ये आप देख सकते हो। मुझे ये लगा कि आपको थोड़ा डिटेल में समझाना ज़रूरी है क्योंकि मोस्टली फोर्ड व्हीकल जो रखते हैं लोग उनको इस बारे में जानकारी नहीं होती है। तो ये इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया और आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। अगर आपको अच्छा लगा होगा तो please like, share and subscribe. And अगर आपको कोई इसमें कमी लग रही है या मेरी एक्सप्लेनेशन में अगर आपको कोई प्रॉब्लम लग रही है तो प्लीज़ प्लीज़ कमेंट में उसको बताइएगा। आपकी अगर कोई भी क्वेश्चंस हैं, फोर्ड मेरे पास फीगो है अभी डीज़ल में एंड इको स्पोर्ट भी है डीज़ल में, तो इन दोनों गाड़ियों से रिलेटेड अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है, आप कोई प्रॉब्लम फेस कर रहे हो और आप ये जानना चाहते हो कि क्या वो स्पेशल आपके साथ हो रहा है या आ, सारे गाड़ियों में केस है, तो आप बिल्कुल उसको शेयर कर सकते हैं। मैं उस पर आपको रिप्लाई ज़रूर दूंगा। Thank you for watching.